Hello guys, welcome to food fun and facts with Varsha in Hindi. आज का टॉपिक है तेल को फ्राई करने में बार बार इस्तेमाल करने से क्या होता है, क्या ये सेफ है और अगर नहीं है तो ये किस तरीके से हानिकारक है। हम सभी फ्राइड खाना खाना पसंद करते हैं क्योंकि फ्राई करने से खाना टेस्टी हो जाता है। जब हम फ्राई करते हैं तो तेल का तापमान काफ़ी ज़्यादा होता है, बाकी कुकिंग प्रोसेस से कहीं ज़्यादा, जिससे खाने में मौजूद पानी के जो बारीक बारीक कण होते हैं वो तेज़ी से वाष्पित होने लगते हैं और पानी की जगह तेल में तेल के छोटे छोटे कण खाने में समा जाते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं ऑयल अपटेक और इससे खाना क्रिस्पी और टेस्टी हो जाता है। हम कभी-कभी कढ़ाई में बचा हुआ तेल दोबारा भी इस्तेमाल करते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये शरीर के लिए कितना हानिकारक हो सकता है? तो चलिए बात करते हैं इसी टॉपिक पर कि तेल को बार-बार फ्राइंग में इस्तेमाल करने से क्या होता है। हर तेल का एक स्मोकिंग पॉइंट होता है जिसे ब्रेकिंग पॉइंट भी कहा जाता है। स्मोकिंग या ब्रेकिंग पॉइंट वह तापमान है जिस पर तेल काला धुआँ छोड़ने लगता है और ब्रेक होने लगता है। इस तापमान पर तेल में बहुत सारे हानिकारक केमिकल्स तैयार होने लगते हैं जो कार्सिनोजेनिक होते हैं। इसका मतलब ऐसे तेल का इस्तेमाल करने से कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपने नोटिस भी किया होगा कि कभी-कभी कढ़ाई में फ्राई करते समय तेल बहुत गर्म होने के बाद काला-काला धुआँ छोड़ने लगता है। यही वो तापमान है जिसे स्मोकिंग पॉइंट कहते हैं। ऐसे तेल जिनका ब्रेकिंग पॉइंट ज़्यादा होता है वो फ्राइंग के लिए सेफ होते हैं क्योंकि वो बहुत देर तक बिना स्मोकिंग पॉइंट पर आए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ऐसे तेल जिनका ब्रेकिंग पॉइंट या स्मोकिंग पॉइंट कम होता है वो फ्राइंग के लिए सेफ नहीं होते हैं। अब बात आती है कि बार-बार तेल को फ्राइंग में इस्तेमाल करने से होता क्या है। तेल को आप जब एक बार फ्राइंग में इस्तेमाल करते हैं तो उनका उसका जो स्मोकिंग पॉइंट होता है वो पहले से कम हो जाता है और आप जितनी बार भी तेल को फ्राइंग में इस्तेमाल करेंगे, बार-बार री, रीयूज़ करेंगे तो उनका स्मोकिंग पॉइंट हर बार से और कम होने लगता है, जिससे तेल फ्राइंग के लिए धीरे-धीरे हानिकारक होने लगता है। इसके अलावा फ्राइंग करने के बाद आपने देखा होगा खाने के एकदम बारीक-बारीक कण तेल में रह जाते हैं और ऐसे ऐसा तेल अगर हम बहुत लंबे टाइम तक स्टोर करें और फिर से यूज़ करें तो वो खाने के पार्टिकल अंदर ही सड़ने लगते हैं। ऐसा तेल बहुत ही खतरनाक है। ऐसा तेल अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो हृदय रोग, अल्जाइमर्स और कैंसर जैसी बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप भी कढ़ाई में जितना हो सके बचे हुए तेल को इस्तेमाल न करें। मुझे पता है ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि हम जब खाना बनाते हैं या फ्राई करते हैं तो काफ़ी सारा तेल जब हम कढ़ाई में लेते हैं, एक बार हम इस्तेमाल करते हैं, हम उसे ऐसे ही फेंक नहीं सकते। तो मुझे पता है, मैं खुद भी आ, कई बार रीयूज़ करती हूँ। अगर ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है तो आप कुछ महत्वपूर्ण टिप्स हैं जिनका आप ध्यान रखें डीप फ्राइंग करते वक्त और ख़ुद को ये जो Refrying के जो हानिकारक प्रभाव हैं उनसे अपने आप को बचाएं।
सबसे पहला पॉइंट है सही तेल का ही फ्राइंग में इस्तेमाल करें। वही तेल जिनका स्मोकिंग पॉइंट हाई हो उन्हें ही फ्राइंग में इस्तेमाल करें। देखिए यहाँ मैंने लिस्ट बनाई है जो भी तेल जिनका स्मोकिंग पॉइंट ज़्यादा है और जो फ्राइंग के लिए सेफ़ माने गए हैं उन्हें मैंने सेक्शन ग्रीन में रखा है और जो हानिकारक माने गए, जो सेफ़ नहीं माने गए हैं, जिनका स्मोकिंग पॉइंट कम है, उन्हें मैंने सेक्शन रेड में रखा है। दूसरा पॉइंट ये है कि अब जब खाना बनाएँ या फ्राई करें तो बहुत लंबे समय तक तेल को तेज़ आंच पर ना रखें। माना कि जो फ्राई का प्रोसेस है उसमें आँच थोड़ी तेज़ रखनी पड़ती है, पर जितना हो सके मीडियम आंच पर ही फ्राई करें और जैसा ही काम ख़त्म हो जाए इमीडिएटली तेल को आँच से हटा दें, क्योंकि लंबे समय तक लेट्स से आप भूल गए, आप कुछ और काम में लग गए, कभी-कभी तेल बहुत गर्म होके एकदम से धुआँ छोड़ने लगता है और वो वहीं ब्रेक होने लगता है। तो लंबे समय तक तेल को हीट करने से वो ब्रेकिंग होना ब्रेक होने लगेगा और वो धीरे-धीरे उसके वो जो उसके हानिकारक प्रभाव हैं वो बढ़ने लगेंगे। तीसरा पॉइंट ये है कि तेल का काम हो गया, फ्राइंग हो गई, तो तेल को ठंडा होने के बाद उसे छान के फिर स्टोर करें। आ, अगर उसमें खाने के पार्टिकल्स हैं तो ध्यान से उन्हें जितना हो सके पतला क्लॉथ लें और उससे फ़िल्टर करें ताकि बारीक बारीक कण भी निकल जाएं, ताकि वो धीरे उसमें पड़े पड़े सड़ने ना लगे। हमें तेल को पूरा क्लीन कर देना है। चौथा पॉइंट है, अगर आप आ, आ, तेल फ्राई करने के बाद आपको लगता है कि तेल बहुत काला सा हो गया है, चिपचिपा सा हो गया है और थोड़ा स्मेल भी आ रही है, तो ऐसे तेल को तो ज़रूर ज़रूर फेंक दें, बिल्कुल भी यूज़ ना करें, क्योंकि ये जो सारे इंडिकेशन हैं कि काला काला हो गया है, चिपचिपा और अजीब सी बदबू, ये एक इंडिकेशन है कि ये तेल ब्रेक हो चुका है और ये ब्रेकिंग पॉइंट क्रॉस कर चुका है। पांचवा ये है कि जितना हो सके, माना ये पॉसिबल नहीं है, पर जितना हो सके बाहर का तला हुआ खाना ना खाएं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि बाहर के जो ठेले वाले होते हैं, रेस्टोरेंट वाले होते हैं, वो बिना कुछ सोचे समझे तेल को बार बार इस्तेमाल करते हैं। वो ऐसे ही एक बार दो बार इस्तेमाल करके तेल को फेंक नहीं देंगे, उन्हें तो पैसे बचाने होते हैं, वो हमारे हेल्थ के बारे में नहीं सोचेंगे। तो जितना हो सके बाहर का तला हुआ खाना न खाएं और जितना हो सके घर पे ही आप वही चीज़ जो आप बाहर खाना चाहते हैं वो घर पे बनाकर खाएं। तो चलिए इसी के साथ हम ये टॉपिक एंड करते हैं, और अगर आपको ऐसे ही और टॉपिक्स पे चर्चा करनी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताएं। अब मैं आपको मिलती हूँ अगले एपिसोड में। Bye bye.